लाल नंबर प्लेट। अगर किसी गाड़ी में लाल रंग की नंबर प्लेट है तो वह गाड़ी भारत के राष्ट्रपति या फिर किसी राज्य के राज्यपाल की होती है। ये लोग बिना लाइसेंस की ऑफिशियल गाड़ियों का उपयोग करते हैं। नीली नंबर प्लेट। नीले रंग की नंबर प्लेट एक ऐसे वाहन को मिलती है जिसका इस्तेमाल विदेशी प्रतिनिधियों द्वारा किया जाता है। नीले रंग की इस प्लेट पर सफ़ेद रंग से नंबर लिखे होते हैं। ऐसी गाड़ियाँ आपको दिल्ली या बड़े शहरों में देखने के लिए मिल जाएंगी। नीली प्लेट यह बताती है कि यह गाड़ी विदेशी दूतावास की है या फिर यूएन मिशन के लिए है। काली नंबर प्लेट। आमतौर पर काले रंग की प्लेट वाली गाड़ियाँ भी कमर्शियल वाहन ही होती हैं, लेकिन ये किसी खास व्यक्ति के लिए होती हैं। ऐसी गाड़ियाँ किसी बड़े होटल में खड़ी मिल जाएंगी। ऐसी कारों में काले रंग की नंबर प्लेट पर पीले रंग से नंबर लिखा होता है। तीर वाली नंबर प्लेट। सैन्य वाहनों में ऐसे चिन्ह इस्तेमाल किए जाते हैं। ऐसे वाहनों के नंबरों को रक्षा मंत्रालय द्वारा आवंटित किया जाता है। ऐसी गाड़ियों की नंबर प्लेट में नंबर के पहले या तीसरे अंक के स्थान पर ऊपरी ओर इशारा करते हुए तीर का निशान होता है, जिसे ब्रॉड एरो कहा जाता है। तीर के बाद के पहले दो अंक उस साल को दिखाते हैं जिसमें सेना ने उस वाहन को खरीदा था। पीली नंबर प्लेट। पीले रंग की नंबर प्लेट टैक्सी की होती है। इसके अलावा पीली प्लेट आमतौर पर कमर्शियल यूज़ वाले ट्रकों या टैक्सी में लगी होती है। इस प्लेट के अंदर भी नंबर काले रंग से लिखे होते हैं। हरे रंग की नंबर प्लेट। सड़क मंत्रालय ने इलेक्ट्रिक परिवहन वाहनों के लिए हरे रंग की नंबर प्लेट निर्धारित की है। प्लेट का बैकग्राउंड हरा होगा और इस पर वाहन की श्रेणी के हिसाब से पीले अथवा सफ़ेद रंग से नंबर लिखे होते हैं। सफ़ेद नंबर प्लेट। यह प्लेट आम गाड़ियों में लगती है। इस गाड़ी का कमर्शियल इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। इस प्लेट के ऊपर काले रंग से नंबर लिखे होते हैं।